नमस्कार, आज के इस खास पेशकश में हमारे साथ हैं Sulabh International के founder chairman doctor Bindeshwar Pathak, जो स्टॉकहोम वाटर प्राइज के विजेता हैं। उसके साथ भारत सरकार ने आप, भारत सरकार से आप Padma Bhushan से सम्मानित हैं। डॉक्टर पाठक से हम स्वच्छता और इनके खुद के इस पहल के बारे में विस्तार से बातचीत करेंगे। मैं हूं Rajeev Ranjan Nag. डॉक्टर पाठक, जब आपने सत्तर के दशक में ये पहल की कि सर से मैला धोने की प्रथा खत्म होनी चाहिए, तो ये गांधी का कंसेप्ट था। आपको क्या उम्मीद थी कि 40 साल बाद या आने वाले वर्षों में पूरी दुनिया आपकी तरफ देखेगा?
ऐसा है कि जो सोच के काम करता है उसके सोच सफल नहीं होती है। आपको प्रयास करना है, सफल होगा नहीं होगा क्या होगा, ऐसा सोच के काम करना संभव नहीं है। और मुझे भी उस समय ऐसी उम्मीद नहीं थी कि इस प्रकार से ये कार्य सफल हो पाएगा, लेकिन ये उम्मीद थी कि जो मैला ढोने की प्रथा है इसको समाप्त करने के लिए हम कुछ उपाय निकाल पाएंगे, गांधी का सपना पूरा पूरा कर पाएंगे, ये मुझे उम्मीद थी, आशा थी। बट ये नहीं आपको कर सकते हैं कि हमारे दिमाग में उस समय ये बातें थी कि ये काम ऐसा होगा ऐसा होगा, निश्चित ही नहीं था।
आ, बिहार के आप एक छोटे से ज़िले से आपने इस, इस प्रयोग को शुरुआत की, इस प्रयोग का शुरुआत की। आ, समाज का सपोर्ट आपको कैसे मिला?
अब आप अंदाज कर सकते हैं, ब्राह्मण परिवार से हम आते हैं और परिवार मेरा जो दादा परिवार था वो ऑर्थोडॉक्स था, नान भाई परिवार तो उतना नहीं था।
बिल्कुल।
और बचपन में मैं जब दस वर्ष का था तो एक डोम औरत को छू दिया था हमने, उसके चलते दादी ने मुझे गाय का गोबर, गाय का मूत्र, गंगा जल जबरदस्ती जल के खिलाया, बच्चों को पकड़वाया, खिलाया, ये कि भाई घर में रहेगा कैसे, इसने छू दिया है।
पवित्र किया था,
तो इस परिवेश से हम आगे आए। फिर लेकिन उसमें मुझे दिमाग में बात नहीं थी कि एक समय आएगा जब मैं इस काम में लगूंगा, क्योंकि दस वर्ष के समय में इस कल्पना नहीं थी हमको।
बिल्कुल बिल्कुल।
संजोग से बिहार गांधी जन्म शताब्दी समिति में इस काम में हम आए और मुझे कहा गया कि गांधी का सपना था मैला ढोने की प्रथा समाप्त करना और उसमें जो लोग लगे हुए हैं उनको समाज के मुख्यधारा से जोड़ना। अब हमने अपने जनरल सेक्रेटरी को बचपन की बात बताई <laughs> और फिर हमने कहा कि हम तो इंजीनियर हैं नहीं, तो जब तक विकल्प नहीं देंगे कमाऊ शौचालय का तब तक हम कैसे किसी को मना कर सकते हैं कि आप
जी।
कमाऊ पखाने का इस्तेमाल न करिए। उन्होंने कहा कि ये सब मैं नहीं जानता हूँ, तुम्हें हम लाइट देख रहे हैं और तुम इस काम को कर सकते हो। फिर मैंने क्या किया कि एक बिहार में एक जगह है बेतिया, बेतिया शहर में बाबू जगजीवन नाम के नाम पर एक कॉलोनी है स्कैवेंजर्स की, वहाँ गए, तीन महीने रहे, फिर काम शुरू किया। जो सवाल आपने किया है कि जिसमें हम गए उसमें रहने के लिए, पिताजी बहुत दुखी थे, मेरी शादी हो चुकी थी, तो मेरे ससुर जी जो हैं तो महान दुखी थे, वो डॉक्टर थे वो, और कहते थे कि भाई ये क्या काम आप कर रहे हैं, लोग पूछता है कि दामाद क्या कर रहे हैं, मैं क्या बताऊं उनको कि शौचालय बनाते हैं। और मैं कहता था कि देखिए मैं इतिहास का पन्ना उलटने चला हूँ, या तो उलट दूंगा या खो जाऊंगा। शौचालय बनाना तो एक प्रक्रिया है ये। तो जो आपने पूछा वो महत्वपूर्ण है कि ब्राह्मण समाज और इतना खिलाफ था हमारे इस काम के लिए कि इसके वर्णन नहीं है, समझे नहीं।
बट आपके घर में भी तो इसको लेकर विद्रोह हुआ होगा कि आप जिस जाति से बिलोंग करते हैं उस जाति में उस उस समुदाय को दूर रखा जाता है।
पूरा विद्रोह था ना, पूरा एक परिवार से, घर से, मोहल्ले से, ब्राह्मण कम्युनिटी से, ससुराल से कोई आदमी इसको अप्रिशिएट नहीं करता था। सिर्फ माँ कुछ कहती नहीं थी और पत्नी जो है वो मूक दर्शक थी, वो विरोध नहीं करती थी, समर्थन भी नहीं करती रही होंगी मन से, लेकिन मुँह से बोलती नहीं थी। तो उनको छोड़ करके बाकी हर व्यक्ति ने विरोध किया हमारा कि इस काम को आप क्यों कर रहे हो।
क्या कभी आपको ये लगा कि सर पे मैला ढोने की प्रथा आपकी इस पहल से ख़त्म हो सकेगी?
ये मुझे लगा ये इतना काम व्यापक होगा ये तो मुझे नहीं था, लेकिन ये मुझे लगा कि अब ये प्रश्न क्या है, खाली भाषण देने से तो होगा नहीं ना। लोग अब किसी को बुलाइए गांधी के बारे में बात करने के लिए तो कह, हरदम कहेंगे गांधी ने ये कहा था, गांधी ने ये कहा था, लेकिन वो सपना पूरा कैसे होगा। तो मैंने क्या किया, दो घटनाएं घटी हमारे साथ। बेतिया कॉलोनी में हम जब थे, एक नई नवेली दुल्हन, उसको उसकी सास, उसका ससुर और उसका जो पति सब उसको मैला ढोने के लिए बाध्य कर रहा था। और रो जोर जोर रो रही थी, तैयार नहीं थी जाने के लिए। मैं गया, मना किया, लेकिन माने नहीं लोग। कहीं कल से सब्जी बेचेगी तो कौन खरीदेगा इसका, आप जानते हैं। ये हमारे भारत के समाज में सबसे दुखद है स्थिति है कि एक आदमी आज़ादी के पहले जिस समाज में जन्म लेता था अछूत के घर में, वो कभी भी दूसरे में नहीं जा सकता था। और वहाँ पर हमने तय किया, कसम खाई कि गांधी का सपना हम पूरा करके रहेंगे।
लेकिन जब हम बात करते हैं कि सर पे मैला ढोने की प्रथा ख़त्म होनी चाहिए और यह शायद गांधी का कंसेप्ट था, तो लगता नहीं है कि गांधी जिस समय आपने ये काम शुरू किया उसके बाद गांधी को लोग भूल रहे हैं और उनके काम।
नहीं नहीं नहीं, गांधी को भूल क्यों रहे हैं? क्योंकि गांधीवादी लोग गांधी के बारे में सही बात लोगों के सामने नहीं ला रहे हैं।
गांधी ने जो, आप एक बताइए हमको बात, जो गांधी ने कहा हो और प्रासंगिक नहीं हो, वो गांव का उत्थान हो, नारी का उत्थान हो, शिक्षा की बात हो, समाज बदलाव की बात हो, गांधी ने कहा था अहिंसा के माध्यम से जो बदलाव समाज में आएगा वो अस्थायी होगा और जो हिंसा के माध्यम से होगा अस्थायी होगा। गांधीवादी कौन है? जो दूसरे को सहायता करने का मन रखता है वह गांधीवादी है, है? तो ये गांधी की व्याख्या ही इतनी संकुचित हुई है कि लोग एक प्रचार हो गया है कि गांधीवाद जो है लोग नहीं मान रहे हैं, गांधी को लोग भूल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
जब आपने सर पे मैला ढोने की प्रथा के खिलाफ एक आंदोलन की शुरुआत की तो नागरिक समाज का कितना सपोर्ट आपको मिला?
देखिए, उस समय क्या था ना कि पहले क्या था कि एक शौचालय का आविष्कार करना, जो शौचालय हमारे समाज के और देश के आर्थिक अनुरूप हो सके। यदि हम सीवर सिस्टम हमारे यहाँ है वो इतना कॉस्टली है बनाना चलाना, उससे समस्या का अंत नहीं हो सकता था। गांधी ने स्वयं लिखा हुआ है कि जब तक ये मैला ढोएंगे तब तक इनके साथ बैठकर खाना कोई नहीं खाएगा। तो सबसे बड़ी ज़रूरत थी एक ऐसे शौचालय का आविष्कार करने का जिसमें कि मानव मल को ढोने के लिए लगाना न पड़े किसी को। और हमने सुलभ शौचालय का जो आविष्कार किया, ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट इन्वेंशन था हमारा। और इसी के कारण आज जो मैला ढोने की प्रथा है वो समाप्त हो रही है और जो खुले रूप में शौच जाते करने के लिए वो समाप्त हो रही है। और ये तकनीक इतना कारगर साबित हुआ है कि दुनिया में जा रहा है। तो कहने का मतलब ये था कि पहले हमने तकनीक निकाली। अब शुरू में हम इंजीनियर है नहीं। जब हमने बिहार सरकार से कहा तो लोगों ने कहा कि साहब ये संभव नहीं है, ये शौचालय को क्या होता है, इसमें कोई तकनीक नहीं है, कुछ भी नहीं है, ये हम्बग है ये। तो फिर हमारे एक सचिव थे, उसमें तो बोलता था स्वायत्त शासन विभाग, अब बोलता है नगर विकास। उन्होंने कहा कि नहीं, यह नई योजना है, नया विचार है, इसको करके देखते हैं कि सफल हो गया तो इतिहास का पन्ना उलट जाएगा। तो उन्होंने हमको मौका दिया और पहली बार बिहार सरकार ने इसको मान्यता दी।
आपकी इस आपकी इस पहल से हजारों की संख्या में जो मैला ढोने वालियाँ थीं उनको उनका सम्मान मिला है, वो वो समाज की मुख्य धारा में गई हैं और उनको अपने धार्मिक रीति रिवाजों के साथ उनको उनके साथ खाना खिलाया है। आ, क्या लगता है कि इससे समाज सुधार की दिशा में कोई फ़र्क आता दिखा?
सबसे बड़ा फर्क दिखाई पड़ेगा आपको कि पिरामिड देखा होगा आपने, जिसको हिंदी में पिरामिड कहते हैं, अंग्रेजी में पिरामिड कहते हैं। तो पिरामिड के ऊपर में कौन लोग हैं? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य। और बॉटम में कौन है? तो शूद्र और अछूत। हमने क्या किया, हमको उनसे ही सहयोग लेना था।
इसलिए आप देखेंगे हमारे आंदोलन में हमने अपर कास्ट के बारे में, उनके पुस्तकों के बारे में कोई आलोचना नहीं की, ना किताब फाड़ा हमने उनका वेद पुराण का, ना ही उसको जलाया हमने, क्योंकि उनको सहयोग लेना था उससे। हमने क्या किया, सुलभ शौचालय बना के महिला ढोने की प्रथा को समाप्त किया पहला, उनको इस काम से निकाला। महिलाएँ कुछ खड़ी थी प्रार्थना सभा में, देखा होगा आपने।
जी।
और उसके बाद उनको हमने शिक्षा दी पहले। शिक्षा के बाद फिर हमने क्या किया, उनको रोजगार की व्यवस्था की, पापड़ बनाना, अचार, noodles, fashion technology, beauty parlour, ये सब काम सिखलाया ताकि वो अपनी जीविका कमा सके। उसके बाद जो महत्वपूर्ण बात था वह कि अपने यहाँ जो आप जानते ही होंगे, जो ट्वाइस बोर्न, दुई संस्कार, तो शूद्रों को द्वि संस्कार नहीं दिया गया, इसलिए उनको कहा गया कि तुम अछूत हो आप लोग। हमने कहा कि यदि वो संस्कार को दे दिए जाएं तो फिर समाज को स्वीकार कर लेगा। तो हमने क्या किया, उनको टेम्पल में ले जाने लगे, मंदिर में ले जाने लगे, पूजा कराने लगे। हवन समझते हैं ना, जो हवन कराते हैं, स्वाहा जो लोग शब्द बोलते हैं आम लोग जानते नहीं होंगे, स्वाहा जो है वो अग्नि की पत्नी है वो।
बिल्कुल बिल्कुल।
इससे क्या हुआ कि जो संस्कार अपर कास्ट के लोग कर रहे थे वो सारे संस्कार जब इन्होंने किया तो समाज उनका हाथ पकड़ लिया, बोला अरे ये तो हमारे ऐसे लोग हैं लोग। तो अब जब ये समाज ये ऐसा ये जब जाते हैं किसी घर में, बुलाते हैं चाय पीने के लिए, नाश्ता करने के लिए, पूछते हैं कि पहले तुमको छूते नहीं थे आप लोग, बैठने नहीं देते थे हमको, तुम्हारी छाया से दूर रहते थे, आज क्या हुआ कि आप बुलाते हैं हमको चाय पीने के लिए, नाश्ता करने के लिए, कहते अरे तुम तो सब काम छोड़ दी, वो सब काम, अब हम लोग कैसा रहती हो, पूजा पाठ करती हो, तो अब हमें भेद क्या रह गया है।
क्या समाज ने उनको स्वीकार कर लिया मुख्यधारा में?
आप जाएंगे अल्बर्ट टोंक में, देखेंगे कि आप आश्चर्य लगेगा कि आकाश और धरती मिल गया हो, ऐसा कोई कहे तो आप मान लेंगे, लेकिन छुआछूत खत्म हो गया या आप मानेंगे नहीं। लेकिन अल्बर्ट टोंक चले जाइए तो वहाँ कोई छुआछूत नहीं है, हंड्रेड परसेंट नहीं है। और जिनके घर में शौचालय साफ करने जाते थे, आज उन्हीं के यहाँ बैठ के नाश्ता करते हैं, चाय पीते हैं, खाना खाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आज इतना स्वीकार हुआ। अब वो फल जो है वो छांट के लेते हैं। अब पहले उनको छूने देता था, सब्जी फल उनको छूने नहीं दिया जाता था, आज वो लोग सब छांट के लेते हैं, साथ बैठते हैं, साथ जाते हैं। तो इतना परिवर्तन समाज में हुआ है, इसलिए हुआ कि हमने अहिंसात्मक तरीके से बिना किसी की आलोचना किए हुए, बिना कोई एजिटेशन किए हुए हमने एक समाज बदल डाला हमने।
डॉक्टर पाठक, सामाजिक सुधार के इस पूरे आंदोलन में आपको कभी ऐसा लगा कि या किसी इस मुकाम पे पहुंचे जब आपको समाज का सपोर्ट नहीं मिल रहा था और लगा कि आप तौबा कर लें?
ये शुरुआत में बात हुई थी कि सपोर्ट नहीं मिल रहा था तो मुझे लग रहा था कि कैसे करें, क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं था। तो घर की कोई ज़मीन बेची, पत्नी का गहना बेचा, फिर दोस्तों से कर्ज ले लिया हमने। उस ज़माने में था पचास हज़ार रुपया, अब हम दे नहीं पा रहे थे रुपया। तो कभी कभी मन करता कि आत्महत्या कर लें, लेकिन हम तो चूँकि स्ट्रॉन्ग माइंड के आदमी है, वो काम नहीं किया हमने। तो उस दौरान मुझे लगता था कभी कभी कि शायद आ, मुझे काम नहीं करना चाहिए, छोड़ देना चाहिए, कोई दूसरा काम करना चाहिए। लेकिन मन में एक लगन जो थी, एक आशा की किरण थी, एक आशा का दीप था मेरे मन में कि ये कैंडल ऑफ होप था कि हो सकता है आज न कल ये काम आगे हो सकता है। इसलिए हम इसे लगे रहे। कठिनाई बहुत आई। बाद में जब काम शुरू हुआ हमारा, सफलता जब मिली, तो आप जीवन में देखेंगे कि जब आप काम कर रहे हैं, सफल होने का प्रयास कर रहे हैं, तो तनाव तो आता है, कम आता है। सफल हो जाने के बाद तनाव बढ़ जाता है, क्योंकि उसमें फिर जो लोग हैं वो आके पीछे लग जाते हैं, आपको बाधा उपस्थित करते हैं।
आपकी इस पूरे मुहिम में सरकार ने कितना सपोर्ट किया?
ऐसा है कि सरकार का सहयोग पूरा पूरा हमें मिला है और बिना सरकार के सहयोग के इस मुकाम पर हम आते ही नहीं। अब महत्वपूर्ण यही है कि हमने अनुदान लिया ही नहीं है, हमने ग्रांट लिया नहीं, न देश से न विदेश से।
बिल्कुल।
जो धन कमाते हैं हम उसी में संस्था चलाते हैं, उसी में काम करते हैं। तो सरकार का जो इंटरफेरेंस हो सकता था हम पर, वो नहीं हुआ।
वो नहीं हुआ।
और कभी भी प्रयास किया गया हम पर इंटरफेरेंस करने का तो सफल नहीं हुआ, क्योंकि हमने कुछ लिया ही नहीं था किसी से।
सामाजिक सुधार के मूवमेंट में जब आपने शुरुआत की तो नागरिक समाज के सामने एजेंडा क्या था?
नहीं, हम ये कहना चाहते थे ना कि हमारे पास तीन समस्याएं थी। एक समस्या थी मैला ढोने की, दूसरी समस्या थी कि किसी घर में शौचालय नहीं था, तो महिलाएं शौच के लिए बाहर जाती थी और अंधकार में सूरज के उदय के पहले या सूर्यास्त के बाद बड़ी कठिनाई होती थी। बच्चियां स्कूल नहीं जाती थी, शौचालय स्कूल में था ही नहीं। हम चार स्कूल में पढ़े, किसी स्कूल में शौचालय नहीं था। और फिर जो आप देखते हैं शहरों में कोई शौचालय था ही नहीं, कोई आदमी शौचालय शहर में जाए अब कहाँ जाए, उसकी कठिनाई होती थी। तो ये सारी समस्याएं जो थी उसके तरफ हमने, जो मेरा सोच है ये आप देखेंगे कि व्यवहारिक है। हम ऐसी भी बात नहीं करते हैं जो सफल नहीं हो सकता है, लोग स्वीकार नहीं कर सकते हैं। आज नहीं करेंगे, हो सकता है कोई नई विचारधारा जब आती है तो उसको स्वीकार करने में समय लगता है।
समाज को कन्विंस करने में काफ़ी समय लगा आपको,
समय लगा, वास्तव में लगा, करीब अब विरोध भी हुआ, वो भी हुआ, सब कुछ हुआ।
विरोध भी हुआ।
लेकिन ये है कि जो करने वाला व्यक्ति है, यदि वह दृढ़ प्रतिज्ञ है, उसको यदि उस मन में उसको एक पैशन है कि इस काम को हम करके रहेंगे, और जीवन में एक उद्देश्य और एक जीवन, या एक जीवन एक उद्देश्य यदि है तब तो सफल कर लेंगे आप।
डॉक्टर पाठक 40 साल की इस यात्रा के बावजूद कई राज्य आज भी ऐसे हैं जहां सर पे मैला ढोने की प्रथा पर काबू पाया नहीं जा सका है।
जी, ये बात सही है। इसलिए कि जो हमने कहा करने के लिए, हमको तो सहयोग मिला और जहाँ मिला हमने किया, लेकिन जो कहा करने के लिए सरकार को, सरकार ने उस काम को नहीं किया। उसी के लिए समस्या हुई है गांव में शौचालय की भी, और वही समस्या है अभी जो महिला ढोंग प्रथा उसमें भी। तो जो हम कहते हैं सरकार उसको करे तो ये बहुत जल्दी समाप्त हो सकता है।
तो ये थी पहले दौर की बातचीत। अगले दौर की बातचीत में हम बात करेंगे डॉक्टर पाठक के शुरुआती आंदोलन के बारे में। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक।